बढ़ेंगे आगे। कांग्रेस के रोजगार दो या गिरफ्तार करो आंदोलन में शामिल होने के लिए यूथ कांग्रेस के अध्यक्ष बीबी श्रीनिवास भोपाल पहुंच चुके हैं। उनसे खास बातचीत की है हमारे संवाददाता इजहार खान ने। तो बीवी श्रीनिवास के साथ
प्रदेश यूथ कांग्रेस का आज रोजगार दो या फिर गिरफ्तार करो को लेकर प्रदर्शन है, जिसमें शामिल होने यूथ कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष Srinivas BV भोपाल पहुंचे हैं। सर, सबसे पहले तो आपका NDTV में बहुत बहुत स्वागत है।
हाँ, धन्यवाद आप।
सर, क्या कार्यक्रम है, क्या होने वाला है? क्योंकि जहां श्रीनिवास BV होते हैं और सरकार के खिलाफ प्रदर्शन होता है तो वह एक अपने आप में बड़ा प्रदर्शन होता है, काफी उग्र होता है। भोपाल का कैसे होने वाला है?
देखिए, madhya pradesh और पूरा देश में जो बीजेपी ने किस लेवल पे जो देश का युवा के साथ विश्वासघात किया, इन लोग ने बड़े-बड़े वादा किया, एक भी पूरा नहीं कर पाया। साल में दो करोड़ का नौकरी किया, वो मैं पूरा देश के बात, अभी मैं madhya pradesh का ही बात करता हूँ। यहाँ सबसे बड़ा जो घोटाला पटवारी घोटाला हुआ, कैसे हुआ, कौन कॉलेज का मालिक है, वही कॉलेज का लोग दस लोग कैसे आया, ये सारे madhya pradesh का जनता जानते हैं। इन लोग ने जानबूझ के कितने बार पेपर लीक हुआ, उसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं है, ना किसी को यहाँ नौकरी देने को तैयार है। इन लोगों को क्या है, हिंदुत्व दे दो, धर्म के नाम पे, जाति के नाम पे, ये पाठ करना बंद करो। madhya pradesh में जो युवा है वो पढ़े लिखे लोग है, डबल डिग्री लिया है, वो ऐसे लोगों को दूसरे स्टेट में जाके सिक्योरिटी के काम पे लगाना आप छोड़ दो। इनको यहाँ नौकरी क्यों नहीं दे रहे? नौकरी दो नहीं तो गद्दी छोड़ो, नौकरी दो नहीं तो सरस, नौकरी नहीं है तो सरकार नहीं है, नौकरी नहीं है तो आप रोजगार नहीं है तो आप गिरफ्तार कर दो। मीन हम सरकार को ये कहना चाह रहे हैं, आप लोग ने जो भी आप लोग ने आज तक आप लोग ने किया है, ये काम इनका भी दोबारा डबल इंजन सरकार है, एक दिन, एक दिन का काम है इनका, कैबिनेट में बैठ के इन लोग ने डिसीजन ले सकता था, क्यों नहीं ले रहा है? इतना जो खाली पड़ी है ना, वो क्यों नहीं भर रहा है? वो उसके साथ आदिवासी के साथ क्या हुआ, महंगाई को लेके इन लोग ने क्या कर रहा है, कुछ नहीं कर रहा है। अपने इन लोग ने क्या सत्ता पे आ गया तो बस कोई जनता इनको बाढ़ में जाए, इनको कोई लेना देना नहीं है उन लोग से। और सबसे ज्यादा दुखी बात इस बात की है, लोकतंत्र को खत्म करना, संविधान को खत्म करने में इन लोग ने किस लेवल पे जो उसको लेके बात करता है और ऐसे तमाम ऐसे देखने को मिलता है। मीन्स इस देश का पहचान है डेमोक्रेसी है, इस देश का जो आत्मा है उसके अंदर, लोकतंत्र के अंदर, उसको भी इन लोग ने नहीं छोड़ रहे हैं। हम आज Vikrant Bhuria जी के नेतृत्व में आज सरकार को हम लोग ने घेरना, आप भाई रोजगार दो नहीं तो गिरफ्तार कर दो।
आप लोग कांग्रेस दफ्तर के बाहर इकट्ठा होंगे, फिर वहां से विधानसभा कूच करेंगे, लेकिन हाँ। पुलिस ने व्यवस्था कर दी है, आपको ज्यादा आगे नहीं जाने देंगे।
देखिए, पुलिस हमेशा जब जब सरकार डरती है पुलिस को आगे करने का काम करती है हमेशा। ये नया सीएम आया है तो वो उनके बीजेपी के अंदर भी क्या है सब पता है, इनको समझने में भी बहुत दिन लगेगा नया सीएम को। मैं हमारे को हमारा मांग क्लियर है, आप रोजगार दो, आप इतने दिन से क्या आप लोग ने यहाँ बार बार झूठ बोल के आप लोग ने भागने का बात बंद करो, आप रोजगार दो नहीं तो गिरफ्तार करो।
बहुत शुक्रिया।
Thank you.
तो ये थे Srinivas BV जो यूथ कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। इन्होंने आ, कहा है कि जो चुनाव से पहले बीजेपी ने वादे किए थे उनको वो पूरा करना चाहिए और कई रोज जो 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 बेरोजगार थे उनको रोजगार देने का वादा किया था और सबसे ज़्यादा घोटाले जो होते हैं वो मध्य प्रदेश में होते हैं और इस सब को लेकर आज वो प्रदर्शन करने वाले हैं जिसका जो स्लोगन है रोजगार दो या गिरफ्तार करो। कैमरा पर्सन राजू बाथम के साथ NDTV के लिए भोपाल से इजहार हसन खान।
और चलिए इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे सहयोगी अमृतांशी हमारे साथ जुड़ गए, सीधा उनका रुख करेंगे। अमृतांशी, यूथ कांग्रेस के अध्यक्ष को हम सुन रहे थे, साफ तौर पर सरकार को घेरते हुए नजर आ रहे थे, चाहे वो पटवारी घोटाले का मामला हो, पेपर लीक का मामला हो, ऐसे कई मुद्दे हैं जिसको लेकर वो बात करते हुए नजर आ रहे थे।
बिल्कुल, देखिए जाहिर सी बात है, विपक्षी दल की भूमिका कांग्रेस यहाँ पर एक तरीके से हम कह सकते हैं निभाती हुई पूरी नजर आ रही है और कई विषयों को लेकर, कई मुद्दों को लेकर आज कांग्रेस विधानसभा का घेराव करने के लिए जंगी प्रदर्शन कर रही है। ऐसे में राष्ट्रीय अध्यक्ष जो युवक कांग्रेस के हैं बीवी श्रीनिवास, वो तो पहुंचे ही हुए हैं। विधायक Vikrant Bhuria शामिल रहेंगे क्योंकि प्रदेश प्रदेश युवक कांग्रेस के अध्यक्ष भी हैं। तमाम कांग्रेस के कार्यकर्ताओं के साथ और तमाम बड़े नेताओं के साथ विधानसभा का घेराव करने के लिए यहाँ पर वो निकलेंगे। बेरोजगारी जो सबसे बड़ा मुद्दा यहाँ पर युवक कांग्रेस अपने इस प्रदर्शन के जरिए उठाने वाली है, जो कि अभी बीवी श्रीनिवास जो है उनसे सुना भी गया कि पटवारी घोटाले का उन्होंने जो आरोप लगाया है, इसको लेकर वो खासतौर से यहाँ पर मध्य प्रदेश में जो रोजगार युवा मांग रहा है, ये युवाओं से जुड़े मुद्दों को लेकर यहाँ पर देखिए जाहिर सी बात है एक तरीके से घेराव है। और यहाँ पर हरदा ब्लास्ट हो गया, महिला सुरक्षा हो गया, कई मुद्दों को लेकर यहाँ पर घेराव करने की रणनीति कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने और नेताओं ने बनाई तो है, लेकिन विधानसभा चल रही है, धारा 144 विधानसभा के आसपास के क्षेत्रों में लागू है। ऐसे में कांग्रेस कार्यालय से जब कांग्रेस के नेता घेराव करने के लिए निकलेंगे तो उनको पूरी तरह जो है रोकने की कोशिश की जाएगी और जगह जगह पर बैरिकेटिंग कर दी गई है, भारी पुलिस बल भी तैनात किया गया है, विधानसभा के आसपास भी सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है सिर्फ कांग्रेस के जंगी प्रदर्शन को देखते हुए। हालांकि कांग्रेस के तमाम नेता ये साफ तौर पर कह चुके हैं कि वो लाठी खाने को तैयार है, लेकिन वो अपने प्रदर्शन से जो है वो पीछे नहीं हटने वाले हैं। चाहे महिला सुरक्षा हो गई, बेरोजगारी हो गई, हरदा ब्लास्ट का मुद्दा हो गया, सभी मुद्दों को लेकर ये प्रदर्शन वो करेंगे और अपनी आवाज उठाते हुए नजर आएंगे, भले ही उनको पुलिस जो है वो पहले रोकने की कोशिश करे। हालांकि पुलिस की भी पूरी ये कोशिश है कि विधानसभा तक कांग्रेसी ना पहुंच सके, इसलिए कांग्रेस कार्यालय के आसपास भी भारी पुलिस बल तैनात है। विधानसभा के आसपास सभी जगह बैरिकेटिंग कर दी गई है और पुलिस जो हम कह सकते हैं कांस्टेबल्स हैं, तो अधिकारी हैं, उन सभी को भी अलर्ट कर दिया गया है। फिलहाल कहां तक कांग्रेस के नेता जो है अपने इस प्रदर्शन के जरिए पहुंच पाते हैं, विधानसभा के आसपास पहुंच पाते हैं या भी नहीं, या फिर उनको पहले ही जो है पुलिस जो है वो रोक देगी, ये फिलहाल देखना जरूरी होगा। लेकिन आज का ये कांग्रेस का प्रदर्शन बड़ा होने वाला है, क्योंकि कई मुद्दों को लेकर सरकार और जो है सत्ता दल को घेरते हुए कांग्रेस पार्टी के युवक कांग्रेस के कार्यकर्ता, कांग्रेस पार्टी के नेता नजर आने वाले हैं। जी।
चलिए अमृतांशी, नजरें बनाए रखिएगा, आगे भी अपडेट लेंगे। फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए। तो देखिए, मध्य प्रदेश युवा कांग्रेस की तरफ से आज हल्ला बोल है और कई मुद्दे हैं जिसको लेकर आज घेराव करने के लिए पहुंचेंगे। तो यूथ कांग्रेस के जो तमाम कार्यकर्ता है वो भी बड़ी संख्या में मौजूद रहेंगे और खुद राष्ट्रीय अध्यक्ष जो है वो भी पहुंचे हुए हैं। और देखिए, कई मुद्दे यहाँ पर उनकी तरफ से उठाए गए हैं, चाहे वो पटवारी घोटाला हो या फिर इसके अलावा पेपर लीक। और देखिए, खासतौर पर यह भी कहा गया है कि युवाओं से जो वादे किए गए थे, युवाओं से जो वादे उन्होंने किए थे सरकार की तरफ से, वो पूरे नहीं किए गए हैं और इसी को लेकर नाराजगी है। सरकार पर वादा खिलाफी का आरोप भी लगाया है। तो बता दें कि जो तमाम बड़े चेहरे हैं और जो तमाम कार्यकर्ता है, समर्थक है, वो एकजुट होंगे और उसके बाद यहाँ पर विरोध किया जाएगा, विधानसभा का घेराव करने के लिए पहुंचेंगे। तो थोड़ी देर पहले जब यूथ कांग्रेस के अध्यक्ष बीबी श्रीवास को भी हम सुन रहे थे, जो ये कहते हुए नजर आ रहे थे कि कई मुद्दे हैं जिनको लेकर आज सरकार को घेरा जाएगा।